हेलो स्टूडेंट, आज हम प्राचलिक समीकरण के अवकलन differentiation of the parametric equation के बारे में स्टडी करेंगे। अर्थात हमें एक वक्र के प्राचलिक समीकरण दे रखे हों तो उसकी हेल्प से हम dy बटे डी एक्स किस तरह से निकालते हैं उसके बारे में हम आज स्टडी करेंगे। माना किसी वक्र के प्राचलिक हमें समीकरण दे रखे हैं x बराबर एफ टी और y बराबर जी टी, अर्थात x is the function of t and y is the function of t। तो हम dy बटे डी एक्स कैसे निकालेंगे, जहाँ t जो है पैरामीटर अर्थात प्राचल दे रखा है, तो हमें x बराबर एफ टी दे रखा है, t हमारा यहाँ प्राचल है, तो हमें जो भी प्राचल दे रखा हो हम उसके सापेक्ष में अवकलन करते हैं। तो हमने इसका अवकलन किया, x बराबर एफ टी का t के सापेक्ष में अवकलन किया, तो ये प्राप्त होगा d x upon d t बराबर एफ डैश टी। इसको हमने समीकरण नंबर एक डाल दिया। अगला हमें दे रखा है प्राचलिक समीकरण y बराबर जी टी, इसका हम t के सापेक्ष अवकलन करेंगे, वो आ जाएगा dy बटे डी टी बराबर जी डैश टी। इसको हम समीकरण नंबर दो डाल देंगे। अब हमें dy बटे डी एक्स निकालना है। इसको निकालने के लिए समीकरण दो को एक से हम डिवाइड कर देते हैं, अर्थात समीकरण नंबर एक में दो से भाग लगाने पर तो ये आएगा dy बटे d t upon d x upon d t बराबर g dash t upon f dash t. तो डी टी से डी टी कट जाएगा, या फिर मैंने नीचे स्टेप दे रखा है d y upon d t into d t upon d x हो जाएगा बराबर g dash t upon f dash t, d t से डी टी कट जाएगा। इस तरह से हम d y upon d x निकाल सकते हैं g dash t upon f dash t. अब हम इनको और समझने के लिए कुछ क्वेश्चन लेते हैं और क्वेश्चन की हेल्प से हम प्राचलिक समीकरणों के अवकलन कैसे करते हैं को और समझेंगे। एक हम क्वेश्चन लेते हैं, यदि x बराबर ए टी स्क्वायर y बराबर टू ए टी तो dy बटे डी एक्स का मान ज्ञात करो। चूँकि हमें x बराबर ए टी स्क्वायर दिया हुआ है और y बराबर टू ए टी, अर्थात यहाँ पे t हमें प्राचल दिया हुआ है और a जो है कांस्टेंट है। तो हम x बराबर ए टी स्क्वायर का t के सापेक्ष में हम अवकलन करेंगे तो ये हमें प्राप्त होगा d x upon d t बराबर a constant है, टी स्क्वायर का t के सापेक्ष में अवकलन हो जाएगा two t t, two into t. Formula लगा है x की पावर n का x के सापेक्ष में अवकलन n x n minus one. इस तरह से हमें d x upon d t प्राप्त हो जाएगा टू ए टी। इसको हम डाल देंगे समीकरण नंबर एक। अगला हमें दे रखा है y बराबर टू ए टी, इसका भी हम t के रेस्पेक्ट में अवकलन करेंगे, डी वाई डी वाई बटे डी टी आएगा टू ए टी का टू ए कांस्टेंट है बाहर ले लिया, टी का टी के सापेक्ष में अवकलन करेंगे एक आ जाएगा, अर्थात हमें डी वाई बटे डी टी प्राप्त होगा टू ए। डी वाई बटे डी एक्स निकालने के लिए समीकरण नंबर दो में एक से भाग लगाने पर डी वाई बटे डी एक्स बराबर ये आएगा two a upon two a t, two a से टू ए कट जाएगा। इस तरह से हमें वन अपॉन टी आंसर प्राप्त होगा। और क्वेश्चन लेते हैं हम। अगला क्वेश्चन है x बराबर ए कॉस थीटा, y बराबर बी साइन थीटा, तो डी वाई बटे डी एक्स का मान ज्ञात करो, जहाँ थीटा प्राचल है, ए और बी कांस्टेंट है। सबसे पहले हमें दिया हुआ है x बराबर ए कॉस थीटा, तो हम इसका थीटा के सापेक्ष अवकलन करेंगे, चूँकि थीटा प्राचल है इसलिए। तो d x upon d theta बराबर ए कॉस थीटा का अवकलन हो जाएगा माइनस साइन थीटा। इस तरह से d x upon d theta आएगा माइनस ए साइन थीटा। इसको हम समीकरण नंबर एक डाल देंगे। अगला हमें समीकरण दे रखा है y बराबर b sine theta, इसका हम थीटा के रेस्पेक्ट में अवकलन करेंगे तो डी वाई बटे डी थीटा बराबर बी कॉस थीटा, क्योंकि साइन थीटा का अवकलन हो जाएगा कॉस थीटा, बी कांस्टेंट है। अब हमें डी वाई बटे डी एक्स निकालना है तो हम समीकरण नंबर दो में एक से भाग लगाएंगे, तो इस तरह से हमें लेफ्ट हैंड में बाईं तरफ प्राप्त होगा d y upon d x बराबर राइट हैंड में प्राप्त होगा b cos theta upon minus a sine theta. और हम इसको फाइनली सॉल्व करेंगे, minus b upon a cos theta में साइन थीटा से डिवाइड करेंगे, ये हो जाएगा कॉट थीटा। इस तरह से डी वाई बटे डी एक्स की हमें वैल्यू प्राप्त होगी minus b upon a cot theta.
नेक्स्ट क्वेश्चन है x square plus y square बराबर t minus one upon t तथा x four plus y four बराबर t square plus one upon t square, तो सिद्ध करो कि x d y upon d x plus y बराबर जीरो। यह क्वेश्चन पॉलीटेक्निक की एग्जाम में वर्ष 2018 में छः नंबर में आया हुआ क्वेश्चन है। इसको देखो हम कैसे सॉल्व करेंगे। हमें एक्स, वाई और टी में दो रिलेशन दिए हुए हैं और हमें जो सिद्ध करना है एक्स डी वाई बटे डी एक्स प्लस वाई बराबर जीरो। जहाँ हमें सिद्ध करना है वहाँ टी की कोई भी टर्म नहीं है, अर्थात हमें जो पहले दो रिलेशन दे रखे हैं उनमें उन दोनों की हेल्प से हमें टी का अवलोकन करना है। तो पहले हमें जो समीकरण दे रखा है उसको हमने एक डाल दिया, दूसरे नंबर पे जो समीकरण दे रखा है उसको हमने समीकरण नंबर दो डाल दिया। अब हम जो समीकरण नंबर एक दे रखा है उसका हम वर्ग करते हैं। समीकरण नंबर एक का वर्ग करने पर तो x square plus y square का होल स्क्वायर बराबर t minus one upon t का होल स्क्वायर। इसको हम खोलेंगे ए प्लस बी के होल स्क्वायर से आ जाएगा x four plus y four plus two x square y square बराबर t minus one upon t के होल स्क्वायर को हम खोलेंगे ए माइनस बी का होल स्क्वायर, ये आ जाएगा t square plus one upon t square minus two. चूँकि हमें यहाँ से टी हटाना है तो समीकरण नंबर एक का हमने वर्ग किया है, अब हमें दो की हेल्प लेके टी हटाना है। तो हम समीकरण नंबर दो की हेल्प से x square sorry x four plus y four की जगह पर t square plus one upon t square इसमें रखेंगे। तो नेक्स्ट स्टेप में हम x four plus y four की जगह पर t square plus one upon t square रख दिया, plus two x square y square बराबर t square plus one upon t square minus two हमें प्राप्त हो गया। तो देखो हमें लेफ्ट हैंड में भी t square plus one upon t square है और राइट हैंड में भी है, तो ये दोनों कट जाएंगे। इस तरह से हमें फाइनली प्राप्त होगा two x square plus y square बराबर माइनस टू, अर्थात x square plus y square बराबर माइनस वन। अब हमें जो दो एक्स वाई और टी में जो रिलेशन दे रखे थे उनकी हेल्प से हमें एक नया समीकरण प्राप्त हो गया और उसमें टी का कोई भी पद नहीं है। अब हम इसका एक्स के रेस्पेक्ट में अवकलन करेंगे, x square plus x square into y square बराबर माइनस वन का, इसको हमने तीन डाला है। तो अब हम इसको आगे सॉल्व करते हैं।
हमें दे रखा है, ये आ गया हमारा finally x square into y square बराबर माइनस वन, एक्स के सापेक्ष में इसका अवकलन करने पर। चूँकि एक्स स्क्वायर अपने आप में एक फलन है और वाई स्क्वायर भी अपने आप में एक फलन है, तो ये दो फलनों का गुणनफल है और दो फलनों के गुणनफल का फॉर्मूला मैं बता चुका हूँ। फिर नीचे और बता देता हूँ। देखो नीचे मैंने लिखा है एक फॉर्मूला, सूत्र d upon d x u into v, u प्रथम फलन है, वी द्वितीय फलन है, तो u into d v upon d x plus v into d u upon d x, अर्थात प्रथम फलन इंटू द्वितीय फलन का अवकलन प्लस द्वितीय फलन इंटू प्रथम फलन का अवकलन। इस तरह से हम दो फलनों के गुणनफलन का अवकलन करते हैं। यहाँ पर हम करेंगे तो देखो हम करेंगे प्रथम फलन एक मान लो, तो हम पहले मान लो वाई स्क्वायर को हमने कांस्टेंट रख लिया और एक्स स्क्वायर का अवकलन किया टू एक्स प्लस अगली बार एक्स स्क्वायर को कांस्टेंट रख लिया और वाई स्क्वायर का अवकलन करेंगे टू वाई आएगा एक्स की पावर एन से, और वाई का हम चूँकि हम पूरे फलन का एक्स के रेस्पेक्ट में अवकलन कर रहे हैं तो फिर हम वाई का भी अवकलन करेंगे, वो आएगा डी वाई बटे डी एक्स बराबर वन का हो जाएगा एक्स के सापेक्ष में अवकलन जीरो। अब हम इस दोनों पद में जो बाएं तरफ दोनों पद दे रखे हैं उनमें से टू एक्स वाई कॉमन आ रहा है, टू एक्स वाई कॉमन ले लेंगे तो हमारे पास बचेगा y plus x d y upon d x बराबर जीरो। अब यहाँ पर हम ये तीन टर्म हो गए, एक्स जीरो के बराबर, वाई जीरो के बराबर और एक y plus x d y upon d x zero के बराबर, तो हम यही जीरो के बराबर लेंगे, y plus x d y upon d x बराबर जीरो। इस तरह से हमें जो पूछा गया था वो हमें प्राप्त हो चुका है। अब हम पढ़ेंगे एक फलन का दूसरे फलन के सापेक्ष में अवकलन कैसे ज्ञात करते हैं। The differentiation of a function with respect to another function. माना एक फलन हमें एफ एक्स दे रखा है, दूसरा हमें जी एक्स दे रखा है और हमें एफ एक्स का जी एक्स के सापेक्ष में अवकलन करना है। तो हमें एफ एक्स को वाई मान लिया और जी एक्स को जेड मान लिया, अर्थात हमें वाई का जेड के सापेक्ष में अवकलन करना है, तो ये हो जाएगा d y upon d z हमें ज्ञात करना है। क्लियर है? क्योंकि हम वाई का एक्स के सापेक्ष में अवकलन करते हैं तो d y upon d x का होता है, और हमें यदि वाई का जेड के सापेक्ष में करना है तो वो हो जाएगा d y upon d z.
तो हम इसको कैसे करेंगे? चूँकि हमें y बराबर, हमने एफ एक्स को y मान लिया तो y बराबर एफ एक्स आ गया, जी एक्स को z मान लिया और हमें dy upon d z ज्ञात करना है। तो सबसे पहले जो हमने एक माना है y x का फलन है तो इसका हम x के सापेक्ष अवकलन करेंगे, dy upon d x आ जाएगा एफ डैश एक्स, इसको हम तीन डाल देंगे। चूँकि z भी जी एक्स एक्स का फलन है, इसका भी x के सापेक्ष में अवकलन करेंगे तो जी डैश एक्स आ जाएगा। हमें dy upon d z निकालना है तो तीन में चार से भाग लगा देंगे। इस तरह से dy upon d z आ जाएगा f dash x upon g dash x. इस तरह से कोई भी क्वेश्चन दे रखा हो कि एक फलन का दूसरे दिए हुए फलन के सापेक्ष में अवकलन करो तो इस तरह से हम कर सकते हैं। इसके लिए एक या दो क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। फलन हमें दे रखा है log of one plus x square का टेन इनवर्स एक्स के सापेक्ष में अवकलन करो। पहले फलन का दूसरे के सापेक्ष में अवकलन करो। तो पहले को हमने y मान लिया, दूसरे को z मान लिया, अर्थात हमें dy upon d z ज्ञात करना है। दोनों फलन x के फलन है, तो हम पहले का जो फलन दे रखा है, समीकरण दे रखा है, उसका x के सापेक्ष में अवकलन करेंगे, dy बटे d x. Log of one plus x square का ये फलन का फलन है तो लॉग ऑफ लॉग का होता है वन अपॉन एक्स, तो log one plus x square का हो जाएगा one upon one plus x square, और वन प्लस एक्स स्क्वायर का करेंगे जीरो प्लस टू एक्स। इस तरह से हमें dy बटे डी एक्स की वैल्यू प्राप्त होगी two x upon one plus x square. इसको हम तीन डाल देंगे। अगला दे रखा है z बराबर टेन इनवर्स एक्स दो, तो इसका भी हम दो का x के सापेक्ष में अवकलन करेंगे तो d z upon d x, और टेन इनवर्स एक्स का अवकलन होता है one upon one plus x square. चूँकि हमें समीकरण नंबर तीन से तो हमें d y upon d x प्राप्त हो गया two x upon one plus x square, चार से d z upon d x प्राप्त हो गया one upon one plus x square. हमें डी वाई बटे डी जेड निकालना है तो तीन में चार से भाग लगाने पर d y upon d z बराबर two x upon one plus x square upon one plus x square. इस तरह से हम इसको सॉल्व करेंगे, हमें d y upon d z की वैल्यू टू एक्स प्राप्त होती है। इस तरह से कोई भी क्वेश्चन हमें दे रखा हो कि एक फलन का दूसरे फलन के सापेक्ष में अवकलन करना है, इस तरीके से हम कर सकते हैं। Thank you students.